Hey everyone, welcome to the channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Uttarakhand CHO MLHP vacancy 2023 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे कि आपकी वैकेंसी की जो एप्लीकेशन फॉर्म्स है वो कब रिलीज़ होंगे, आपका एग्ज़ाम कब कंडक्ट होगा, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट इसमें कितनी होती हैं, आपका जो रिटन एग्ज़ाम है उसमें क्वेश्चंस क्या क्या आते हैं, सिलेबस क्या रहता है, स्ट्रेटेजी कैसी होनी चाहिए आपकी, इसके बारे में कंप्लीट डिस्कस करेंगे। और आपकी सैलरी कितनी होती है पर मंथ की, ये भी मैं आपको बताऊँगी। तो वीडियो में डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि ये चैनल एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे आपको ऑल ओवर नर्सिंग एग्जाम्स की डिटेल्स मिलती हैं। साथ ही साथ आपको प्रिपरेशन स्ट्रेटजी, सिलेबस, बहुत सारे अपडेट्स आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं। तो प्लीज़ चैनल पे बने रहो। बाकी CHO के एप्लीकेशन फॉर्म से लेकर के आपके एग्जाम तक का हर एक अपडेट आपको यहाँ पे मिलने वाला है। NORCET से रिलेटेड सारे अपडेट आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं, तो प्लीज़ चैनल पे बने रहो। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो ये हम लास्ट ईयर के प्रोस्पेक्टस के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रही हूँ, जैसे लास्ट ईयर आपका हुआ था। बाकी कोई भी माइनर से चेंजेस आते हैं इस बार तो वो हम उस टाइम डिस्कस कर लेंगे। सबसे पहले बात करें आपके एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग डेट की, तो आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म्स है वो बीस दस दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो गए थे, यानी कि बीस अक्टूबर से आपके एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज़ हो गए थे। वही जो लास्ट डेट थी आपके एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने की और सबमिट करने की आपकी फ़ीस को, वो थी आपकी बारह नवंबर दो हज़ार बाईस शाम तीन बजे तक, यानी कि आपकी ये जो टाइम पीरियड मिला था आपको एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने का, तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो इस साल भी आपका मोस्ट प्रोबेबिलिटी कि आपको जो अक्टूबर में, अगस्त आपका नहीं आने वाला, लेकिन सितंबर और अक्टूबर के बीच में आपके जो फॉर्म्स हैं वो रिलीज़ हो जाएंगे। वहीं जो आपका एग्ज़ाम है वो भी जल्दी कंडक्ट करा लिया जाएगा। बात करें आपके एडमिट कार्ड की, तो आपके जो एडमिट कार्ड है लास्ट ईयर आपके तेरह ग्यारह दो हज़ार बाईस से आपके एडमिट कार्ड आ गए थे, तो इस बार भी आपके इसके आसपास डेट्स रहने वाली हैं। वही बात करें लास्ट ईयर आपकी जो एग्ज़ाम था वो बीस नवंबर को कंडक्ट हुआ था, तो इससे ज़्यादा लेट तो नहीं होगा कि लास्ट ईयर आपका लेट हो गया था थोड़ा एग्ज़ाम, तो हो सकता है कि आपका एग्ज़ाम मोस्ट प्रोबेबली अक्टूबर में ही कंडक्ट करा लिया जाए। बात करें आपकी परीक्षा परिणाम की, तो वो आपके एग्ज़ाम कंडक्ट होने के बाद ही आपको वेबसाइट पर पता चलेगा। अब डिस्कस कर लेते हैं आपके शैक्षणिक अर्हताएँ, ठीक है, यानी कि आपके एलिजिबिलिटी क्या क्या होनी चाहिए। सबसे पहले आप भारत के नागरिक यानी कि इंडियन सिटीजनशिप आपकी होनी चाहिए। वही बात करें शैक्षणिक अर्हता यानी कि यानी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो आपने बीएससी नर्सिंग कर रखा है अगर आपने, या फिर जीएनएम आपने किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। बीएएमएस कैंडिडेट यानी कि जिन्होंने bachelor of Ayurvedic medicine science से कर रखा है वो भी इसके लिए एलिजिबल हैं, वो भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा है BSc nursing, post basic BSc nursing, GNM आपका क्या रजिस्टर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी से होना चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबल हो।
अब बात करते हैं आपकी इसमें आयु सीमा की, यानी कि आपकी एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है। तो आपका 21 वर्ष आपको यहाँ पे रखा गया है और अधिकतम आयु कितनी रखी गई है, 42 ईयर्स यहाँ पे आपकी रखी गई है। तो आपका एज रिलैक्सेशन बहुत ज़्यादा दे दिया है, इससे ज़्यादा एज रिलैक्सेशन शायद आपको किसी और स्टेट में मिले, ये बहुत अच्छी बात है और इसमें आपके बहुत सारे कैंडिडेट्स कवर अप हो जाएंगे। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं जो बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में डाउट होता है कि यहाँ पे अगर बॉन्ड है, अगर वो इस जॉब उनका सिलेक्शन हो जाता है तो क्या उनको बॉन्ड साइन करना पड़ेगा कि हाँ, अगर वो बीच में जॉब छोड़ते हैं 3 इयर्स के ड्यूरेशन में तो उनको क्या बॉन्ड साइन करना होगा। तो मैं आपको बता दूं Uttarakhand में बॉन्ड नहीं है, आपका बॉन्ड सिस्टम हट चुका है। तो अगर आपको इन केस अगर आपको ये जॉब किसी वजह से छोड़नी पड़ती है तो आपको कोई भी अमाउंट गवर्नमेंट को पे नहीं करना होगा। ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है क्योंकि बहुत सारे स्टेट्स में आपके बॉन्ड साइन होते हैं CHO के लिए। अब बात करते हैं आपके पेपर की फ़ीस की, तो यहाँ पे आपके पाँच सौ रुपये शुल्क रखा गया है पेपर की फ़ीस का। वहीं बात करें आपकी जो पेपर कैसा आने वाला है, किस तरह का पैटर्न रहेगा, तो आपकी आईएनसी के सिलेबस के अकॉर्डिंग ये पेपर पैटर्न रहने वाला है। यहाँ पे आपका क्लियरली मेंशन किया गया है और आपका 2 आवर्स का यहाँ पे आपको टाइम पीरियड मिलेगा। ऑब्जेक्टिव टाइप आपका पेपर होगा, 100 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। आपके उसमें 4 ऑप्शंस होंगे, उसमें से आपको करेक्ट वाले को मार्कअप करना है। अभ्यर्थियों को परीक्षा उपरांत प्रश्न पत्र ले जाने की अनुमति होगी, यानी कि आपका पेपर हो जाने के बाद अपना पेपर को ले जा सकते हो और जो कार्बन शीट होगी उसको भी आप ले जा सकते हो। 45 मिनट से पहले आपको सेंटर पे अपने पहुंचना है। बाकी सिलेबस क्या रहने वाला है तो देखो, जो आपने 4 साल के अपने नर्सिंग में जीएनएम में पढ़ा है वही सिलेबस आपका आता है, लेकिन इस पर डिटेल में डिस्कस हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे कि आपके किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कहाँ से कौन से चैप्टर कौन सी यूनिट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी, वो हम उस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कर देना। चैनल पर नए हो तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि एक ऐसा पॉइंट है चैनल जहाँ पे आपको NORCET, आपके बहुत सारे स्टेट्स के नर्सिंग एग्जाम से रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है। और आप CHO का फॉर्म फिल करने वाले हो तो मोस्ट प्रोबेबिलिटी आप NORCET के एस्पिरेंट्स भी होगे। तो NORCET से रिलेटेड हर एक अपडेट यहाँ पर आपको मिलने वाला है। बहुत सारी वीडियोस चैनल पे ऑलरेडी मैंने अपलोड कर रखी हैं, तो जाओ जा करके उनको चेकआउट करो। और कोई डाउट कोई क्वेरी रह जाती है तो पूछ सकते हो मुझसे कमेंट सेक्शन में, टेलीग्राम पे। टेलीग्राम का लिंक यहाँ मैंने कमेंट सेक्शन में पिन कर रखा है। बाकी बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की लिंक भी यहाँ पिन कर रखे हैं, उनको चेकआउट कर सकते हो। तो thanks and have a nice day.